वेलकम हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में आप GANGTOK के अट्रैक्टिव प्लेसेस के बारे में जानने वाले हैं। GANGTOK घूमने जाने से पहले इस OAUDIOBOOK को जरूर सुनें। इसी तरह और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। सेवन सिस्टर्स झरने अपने नाम को सही ठहराते हुए सेवन सिस्टर्स वाटरफॉल में सात अलग अलग झरने शामिल हैं, जो एक विस्तृत ऊबड़ खाबड़ चट्टान पर एक साथ व्यवस्थित रूप से व्यवस्थित हैं, जो दूर से देखने पर अलग दिखाई देते हैं। ये प्रसिद्ध झरना GANGTOK लाचुंग राजमार्ग पर GANGTOK से 32 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। बारिश के बाद यह और भी सुंदर दिखाई देता है जब ये जीवंत हो उठता है और मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करता है। कलकल करता पानी हरी वनस्पतियों के बीच से ऊबड़ खाबड़ चट्टानों से होकर गुजरता है और गर्जना की आवाज करते हुए चूना पत्थरों पर गिरता है। डूबते सूरज का दृश्य आगंतुकों को लंबे फोटोग्राफी सत्र में शामिल होने के लिए खींचता है। पर्यटक और नागरिक उड्डयन विभाग ने पर्यटकों के लिए एक वेटिंग शेड और एक कैफेटेरिया का निर्माण किया है ताकि वे खुद को तरोताजा कर सकें और इस प्रकृति की सुंदरता की तस्वीरें खींच सकें। मनमोहक सेवन सिस्टर्स वाटरफॉल को इसका नाम मुख्य रूप से इसलिए मिला क्योंकि यह सात चरणों में गिरता है, जिनमें से नीचे से केवल चार सीढ़ियां ही पर्यटक देख सकते हैं। इसका बाकी हिस्सा काफी ऊपर गिर जाता है और चट्टानों के बीच छिप जाता है, जिससे दिखाई देना बंद हो जाता है। पृष्ठभूमि में हरे भरे पहाड़ों के बीच गिरते पानी का दृश्य आगंतुकों को मंत्रमुग्ध करने के लिए पर्याप्त है, जिससे ये क्षेत्र में सबसे अधिक देखे जाने वाले और फोटो खींचने वाले झरनों में से एक बन जाता है। ये चित्र परिपूर्ण स्थान फोटोग्राफरों, प्रकृति प्रेमियों और पिकनिक मनाने वालों को पसंद है। अपने आगंतुकों को बेहतर दृश्य और फोटोग्राफिक ब्रेक देने के लिए यहाँ धारा के ऊपर एक छोटा फुटब्रिज बनाया गया है। सेवन सिस्टर्स झरने की यात्रा के लिए बरसात का मौसम सबसे अच्छा समय है या जब बर्फ पिघलती है, क्योंकि इस समय के दौरान झरना फिर से जीवित हो जाता है और इसे देखना एक परम आनंददायक होता है। यदि आप GANGTOK की यात्रा की योजना बना रहे हैं तो इसकी उल्लेखनीय सुंदरता और देखने लायक अविश्वसनीय स्थान के लिए इस स्थान को अपने अवश्य घूमने वाले स्थानों में शामिल करना न भूलें। सेवन सिस्टर्स वाटरफॉल देखने का सबसे अच्छा समय। इस मंत्रमुग्ध कर देने वाली जगह की यात्रा का सही समय मई से जुलाई तक मानसून के महीनों के दौरान है, जब सभी सात खंडों को पूरी तरह से देखा जा सकता है। सर्दी के मौसम के ठीक बाद जब बर्फ पिघलती है तो झरना भी अद्भुत दिखता है। सेवन सिस्टर्स झरने तक कैसे पहुंचें? टैक्सी के माध्यम से अन्य शहरों के साथ साथ GANGTOK रेलवे स्टेशन और हवाई अड्डे से भी टैक्सियां ली जा सकती हैं। मुख्य क्षेत्र का किराया दूरी के अनुसार लिया जाता है और प्रति सीट के आधार पर साझा टैक्सी के लिए लगभग 150 रुपये लिया जाता है। GANGTOK से साझा टैक्सी किराए पर ली जा सकती है। हालांकि यदि आप आरामदायक यात्रा पसंद करते हैं तो सेवन सिस्टर्स झरने तक पहुंचने का सबसे अच्छा तरीका एक निजी टैक्सी किराए पर लेना है। बस के माध्यम से GANGTOK सड़कों से बहुत अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। आप स्थानीय बसें पा सकते हैं जो GANGTOK को दार्जिलिंग, सिलीगुड़ी और अन्य पर्वतीय स्थानों से जोड़ती हैं। शहर के भीतर स्थानीय बसें आपको सेवन सिस्टर्स झरने तक आसानी से ले जा सकती हैं।
आप GANGTOK बस स्टैंड पर जा सकते हैं और उस दिशा में जाने वाली बसों के बारे में पूछताछ कर सकते हैं। झरनों की यात्रा का ये सबसे बजट अनुकूल तरीका है। टिनकितम टिनकितम रयोंग सिक्किम राज्य के दक्षिण ज़िले के सिकिप तहसील में एक छोटा सा गाँव है। माउंट कंचनजंगा को इस शहर की पृष्ठभूमि में देखा जा सकता है और इसका प्राकृतिक आवास दुर्लभ प्रजाति के ऑर्किड, पफियोपेडिलम फेरिनम या लेडी स्लिपर का समर्थन करता है। पेड़ों पर उगने वाले अधिकांश जंगली ऑर्किड के विपरीत, ये ऑर्किड स्थलीय है और इसमें अक्टूबर-नवंबर के महीनों में फूल आते हैं जो इस खूबसूरत जगह की यात्रा के लिए आदर्श समय है। टिनकितम एक सुप्त ज्वालामुखी का दृश्य भी प्रदान करता है जिसे डेंटम से तेंदोंग नेशनल पार्क तक ट्रैक के दौरान देखा जा सकता है। टिनकितम भारत के दक्षिण सिक्किम में एक छोटा सा शहर है जो धीरे धीरे एक महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल के रूप में विकसित हो रहा है। ये शहर ऑर्किड की दुर्लभ प्रजातियों और पैफियोपेडिलम फेरिनम और साइप्रोपेडियोइडी जीनस के अन्य ऑर्किड का घर है, जिन्हें लेडी स्लिपर भी कहा जाता है। इस स्थान के निकट टैमी चाय बागान है जो सिक्किम का एकमात्र चाय बागान है। शहर में साल भर समशीतोष्ण जलवायु रहती है और बहुत कम आबादी के साथ ये लगभग अलग थलग है। यदि आप एक शांत और आरामदायक छुट्टी की प्रतीक्षा कर रहे हैं तो यह वह जगह है जहाँ आना चाहिए। टिनकितम पर जाने से पहले अवश्य जान लें। टिप्पणी, किसी गाइड के साथ यात्रा करने की सलाह दी जाती है। किसी मठ में दान छोड़ने और तीर्थ स्थलों की परिक्रमा दक्षिणावर्त दिशा में करने की प्रथा है। यहाँ वन्य जीवों या उनके आवास को परेशान न करें। मठों में धूम्रपान न करें, शराब न पिए या ऊँची आवाज़ में बात न करें। टिनकितम जाने का सबसे अच्छा समय। टिनकितम में गर्मियाँ मार्च, अप्रैल, मई और जून के महीनों के दौरान होती हैं। शहर की यात्रा के लिए यह एक आदर्श मौसम है क्योंकि वर्ष के इस समय के दौरान मौसम सुहावना होता है। हालाँकि, आपको सर्दियों के कपड़े अवश्य ले जाने चाहिए। इस क्षेत्र में मानसून के मौसम में पर्याप्त वर्षा होती है और इस दौरान तापमान में गिरावट आती है। यहाँ सर्दियाँ अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी के महीनों में होती हैं। इन महीनों में काफ़ी ठंड हो सकती है और इस दौरान ऊनी कपड़े ले जाना बहुत ज़रूरी है। टिनकितम के पास रहो। टिनकितम में कई लग्जरी होटल हैं। इसके अलावा क्षेत्र में कई किफ़ायती होटल भी मौजूद हैं। सभी होटलों में अच्छी सेवाएँ हैं और आपको यहाँ आरामदायक प्रवास का आनंद मिलने की पूरी संभावना है। टिनकितम के आसपास दर्शनीय स्थल। ऑर्किड यहाँ देखने लायक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। इसके अलावा आप नामची में कई गंतव्य देख सकते हैं। नामची में मुख्य पर्यटक आकर्षण सेमड्रुपसे और सोलोफोक हैं। चमकदार तांबे और कांस्य टोन में लेपित शानदार 45 मीटर पद्मसंभव प्रतिमा है। समुद्रुप से पहाड़ी के जंगलों के बीचों बीच सुनहरे शंकु की तरह चमकती हुई यह मूर्ति मीलों दूर से देखी जा सकती है। ये स्थल नामची से सात किलोमीटर दूर है। मानो एक विशाल मूर्ति पर्याप्त नहीं थी, सोलोफोक पहाड़ी की चोटी पर एक और शिव मूर्ति स्थापित की गई है।
यहाँ आसपास कई मंदिर परिसर और आगंतुक मंडप हैं। सोलो फोक नामची से छह किलोमीटर की दूरी पर है। टिनकितम में खरीदारी, स्मारिका और शिल्प वस्तुएँ सबसे अच्छी चीजें हैं जिन्हें कोई भी यहाँ खरीद सकता है। थंका पेंटिंग, कालीन, हथकरघा, लकड़ी की नक्काशीदार और चित्रित वस्तुएँ, लकड़ी के मुखौटे, बेत और बाँस की वस्तुएँ, पारंपरिक टोपी और टोपियाँ, कढ़ाई वाले उत्पाद और भरवा गुड़िया नामची को एक शानदार खरीदारी स्थल बनाती हैं। टिनकितम में स्थानीय अनुभव। यहाँ के स्थानीय लोग अधिकतर भूटानी और नेपाल के हैं। नेपाली इस क्षेत्र की मुख्य भाषा है। इस गाँव की आय का मुख्य स्रोत इलायची के बागान हैं। टिनकितम में रात्रि जीवन। नामची के पास के क्षेत्र में कुछ बार और क्लब हैं जहां कोई अच्छा समय बिता सकता है। टिनकितम में शायद ही कोई नाइट लाइफ है। टिनकितम में भोजन। यहाँ के स्थानीय व्यंजनों में ग्याथू क्याथू, पम, फागशापा, मोमो, निंगरो के साथ चुरपी, सेल रोटी और गुंड्रुक शामिल हैं। ये ऐसे व्यंजन हैं जिन्हें यहाँ आते समय अवश्य आजमाना चाहिए। छाग यहाँ का लोकप्रिय पेय है। टिनकिटम के पास restaurant, Chardham fast food and restaurant, the height restaurant, unique sweets and fast food, Dipper cafeteria, hill view restaurant, Kamal fast food आदि क्षेत्र के कुछ लोकप्रिय रेस्तरां हैं। टिनकितम के लिए नमूना यात्रा कार्यक्रम। टिनकितम पहुंचे और अपनी पसंद के रिजॉर्ट में चेक इन करें। एक परिवहन सेवा और एक गाइड किराए पर लें और आसपास के दर्शनीय स्थलों की यात्रा करें। क्षेत्र में चाय के बागान और जंगली ऑर्किड देखें। इसके बाद अगले दिन नामची की यात्रा पर निकल पड़े। टिनकितम कैसे पहुँचे? वायु मार्ग। निकटतम हवाई अड्डा बागडोगरा में है जो शहर से 100 किलोमीटर से अधिक की दूरी पर है। नामची पहुंचने के लिए आपको सबसे पहले यहां से बस या टैक्सी लेनी होगी। फिर वहां से आप तिनकितम पहुंचने के लिए टैक्सी किराए पर ले सकते हैं। रेल। दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन निकटतम रेलवे स्टेशन है जो तिनकितम से लगभग 27 किलोमीटर दूर है। तिनकितम जाने के लिए आपको यहाँ से टैक्सी बुक करनी होगी। सड़क। निकटतम रेलवे स्टेशन या हवाई अड्डे से तिनकितम के लिए बसें उपलब्ध हैं। ये सिक्किम के अन्य शहरों से सड़कों द्वारा अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। पुष्प प्रदर्शनी केंद्र गैंगटॉक। पुष्प प्रदर्शनी केंद्र, जो गैंगटॉक में स्थित है, सिक्किम के विभिन्न हिस्सों के फूलों को एक ही छत के नीचे प्रदर्शित करता है, जो इसे सभी प्रकृति प्रेमियों के लिए स्वर्ग बनाता है। व्हाइट मेमोरियल हॉल के ठीक सामने और रिज पार्क के नीचे, यह एमजी मार्ग से पैदल दूरी पर स्थित है। यद्यपि फूल पूरे वर्ष यहाँ प्रदर्शित किए जाते हैं, अप्रैल से मई तक आयोजित होने वाली वार्षिक पुष्प प्रदर्शनी को नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि इस समय के दौरान प्रबंधन यहाँ इकट्ठा होता है और आसपास के अन्य फूलों के साथ साथ ऑर्किड की कई किस्मों को प्रस्तुत करता है। राज्य सिक्किम सरकार द्वारा परिसर में आयोजित वार्षिक पुष्प प्रतियोगिता का हिस्सा बनने के लिए पड़ोसी राज्यों के प्रतिभागियों को आमंत्रित किया जाता है। एक मध्यम आकार का उष्णकटिबंधीय ग्रीन हाउस केंद्र पौधों की असामान्य प्रजातियों से भरा हुआ है, जिसमें एंथुरियम और लिलियम नामक ताज़ा ऑर्किड की कई प्रजातियां शामिल हैं।
विभिन्न प्रकार के रंग बिरंगे फूलों की उपस्थिति और उनकी मनमोहक खुशबू पूरे केंद्र को भर देती है, जिससे यह आगंतुकों के लिए एक बहुत ही ताजगी भरा स्थान बन जाता है। ये खूबसूरत जगह सिर्फ फूलों को देखने और तस्वीरें क्लिक करने के लिए समय बिताने के लिए शानदार है। इन सब के अलावा यहाँ एक कृत्रिम पानी का तालाब और उस पर बना एक पुल भी है, जहाँ पर्यटक आसपास के सुखद माहौल का आनंद लेते हुए थोड़ी सैर कर सकते हैं। रंग बिरंगी और चमकीली झाड़ियों और फूलों के बीच अद्भुत तस्वीरें मिलने की संभावना है। पुष्प प्रदर्शनी केंद्र देखने का सबसे अच्छा समय। GANGTOK में पुष्प प्रदर्शनी केंद्र का दौरा करने का आदर्श समय मार्च और जून है, जब ऑर्किड पूरी तरह से खिलते हैं और आम जनता को दिखाए जाते हैं। साथ ही सुखद जलवायु के साथ यह एक आनंददायक यात्रा बन जाती है। पुष्प प्रदर्शनी केंद्र तक कैसे पहुंचें? चूँकि GANGTOK में सड़क मार्ग बहुत अच्छी तरह से जुड़े हुए हैं, इसलिए प्रदर्शनी केंद्र भी सुलभ है। कोई भी टैक्सी या स्थानीय बस किराए पर लेकर यहाँ पहुँच सकता है जो घूमती रहती है। कोई भी पूरे रास्ते अपने निजी वाहन से भी जा सकता है। दोड्रुल चोर्टेन। GANGTOK की खूबसूरत घाटियों में बसा दोद्रुल चोर्टेन सिक्किम के सबसे महत्वपूर्ण स्तूपों में से एक है। 1945 में स्वर्गीय त्रुसलशी और रिम्पोचे की देखरेख में निर्मित स्तूप में लगभग 108 मणि लाकोर या प्रार्थना पहिए हैं। इन पहियों पर महत्वपूर्ण मंत्र अंकित हैं जिनका जाप इन्हें घुमाकर किया जा सकता है। दोड्रुल चोर्टेन की विलक्षण शांति और स्थिरता वर्षों से पर्यटकों और भक्तों को आकर्षित करती रही है। कॉटन स्तूप को एक बार बुरी आत्माओं द्वारा प्रेतवाधित माना जाता था जब तक कि बहुत सम्मानित लामा ट्रोल्शिग रिनपोछे इस स्थान पर नहीं आए और 1946 में एक स्तूप का निर्माण किया। इस स्तूप के शीर्ष पर उत्कीर्ण देवता वज्रकिलाया है जिन्हें सबसे अधिक में से एक माना जाता है। सिक्किम में प्रमुख चोर्टन मठ के अंदर दोरजी फुरबा, पवित्र बौद्ध ग्रंथ और अन्य धार्मिक सामग्री का पूरा सेट है। दोद्रुल चोर्टेन के परिसर में एक धर्म उपदेश केंद्र है जिसे दोद्रुबचेन रिनपोछे द्वारा स्थापित किया गया था। स्तूप चोर्टेन लाखांग से घिरा हुआ है जिसमें गुरु पद्मसंभव की दो विशाल मूर्तियां हैं। पहाड़ी शहर में आराम की तलाश कर रहे लोगों के लिए यह एक अनोखी छोटी सी जगह है। दोद्रुल चोर्टेन तक कैसे पहुंचें? GANGTOK के देवराली क्षेत्र में स्थित दोद्रुल चोर्टेन को आमतौर पर टूर पैकेज में शामिल किया जाता है। यदि आपने कोई विकल्प चुना है तो अपने ट्रैवल ऑपरेटर से पुष्टि करें। वैकल्पिक रूप से आप निजी या साझा टैक्सी किराए पर ले सकते हैं और 10-15 मिनट में GANGTOK से लगभग 2 किलोमीटर दूर स्थित मठ तक पहुंच सकते हैं। सरमसा गार्डन। GANGTOK से 14 किलोमीटर की दूरी पर सरमसा गार्डन, जिसे इपिकैक गार्डन के नाम से भी जाना जाता है, वास्तव में आपकी इंद्रियों के लिए एक इलाज है।
आसपास की हरी भरी हरियाली के साथ विभिन्न रंगों के फूलों की उत्कृष्ट श्रृंखला आपका ध्यान खींचने वाली है। बगीचे में एक बड़ा ग्रीन हाउस भी है जो विभिन्न प्रकार के ऑर्किड को संरक्षित करता है। मंत्रमुग्ध कर देने वाला उद्यान भी अच्छी तरह से विकसित है, जहां आप वॉलीबॉल और फुटबॉल जैसी मनोरंजक गतिविधियों में खुद को शामिल कर सकते हैं। इन सुविधाओं के अलावा इसमें नर्सरी के बगल में एक कन्वेंशन सेंटर भी है, जहां सभी समारोह और बैठकें आयोजित की जाती हैं। सिक्किम सरकार के वन विभाग द्वारा वर्ष 1922 में स्थापित इस उद्यान के निर्माण का मुख्य एजेंडा नामग्याल शाही परिवार के अलावा ब्रिटिश अधिकारियों की जरूरतों का ख्याल रखना था। 1940 में वन विभाग द्वारा सेफेलिस इपेकाकुआन्हा नामक एक औषधीय पौधा पेश किए जाने के बाद बगीचे को इसका नाम इपेकेक मिला। इससे पहले बगीचे में संतरे, अनानास, अमरूद और केले सहित विभिन्न प्रकार के फलों के पेड़ उगाए जाते थे। इस क्षेत्र में कई प्रकार के ऑर्किड भी उगाए गए, जिसके बाद यह उद्यान एक पिकनिक स्थल के रूप में विकसित हुआ। नेविगेशन की आसानी के लिए सरमसा गार्डन को कई ब्लॉकों में विभाजित किया गया है। यहाँ एक छोटा फुटब्रिज है जो ब्लॉक में विभिन्न आकार के पौधों के साथ एक छोटे आकार के पूल के ऊपर बनाया गया है। एक अन्य ब्लॉक में आगंतुकों के आराम के लिए पेड़ों की छाया के नीचे एक बेंच बनाई गई है। चूंकि यह जगह आपको प्रकृति के एक कदम करीब लाती है, इसलिए यह और भी अधिक आनंददायक है। इसलिए यदि आप GANGTOK की यात्रा की योजना बना रहे हैं तो मानव जाति की थोड़ी सी मदद से प्रकृति की इस अद्भुत रचना को देखना न भूलें। सरमसा गार्डन घूमने का सबसे अच्छा समय। GANGTOK में सरमसा गार्डन की यात्रा का सही समय नवंबर से मई तक है, क्योंकि इस दौरान जलवायु सुखद होती है और काफ़ी आनंददायक भी होती है। सरमसा गार्डन तक कैसे पहुंचें? आप GANGTOK के भीतर आवागमन के लिए आसानी से स्थानीय परिवहन का उपयोग कर सकते हैं। एक टैक्सी आपको सरमसा गार्डन तक छोड़ सकती है, जो शहर के केंद्र से लगभग 45 मिनट की दूरी पर है। आप निजी वाहन से यात्रा करने का विकल्प भी चुन सकते हैं, जो अधिक सुविधाजनक होगा। इसी तरह और वीडियो पाने के लिए हमारा channel travel India audio book subscribe और शेयर करें।